Hello guys, welcome back to my YouTube channel Sangita Digital Diaries. और गाइस आज हम कलाकंद बनाएंगे। वैसे तो कलाकंद का नाम सुनते ही सबके मुंह में पानी आ जाता होगा। तो गाइस आप टेंशन ना लें, आप अपने घर में ही होटल जैसा डिलीशियस कलाकंद बना सकते हैं, वो भी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से। तो गाइस चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। कलाकंद बनाने के लिए हमने यहाँ दो सौ ग्राम paneer लिया है, जिसे हमने ग्रेट कर लिया है। हाफ लीटर दूध लिया है, पाँच चम्मच चीनी लिया है और दो इलायची ली है। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसे गर्म करेंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तब हम उसमें दूध डालेंगे और दूध को हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे। आपको ध्यान रखना है कि दूध खौल के नीचे गिर ना जाए। आप चाहें तो इसे इस तरह से चला सकते हैं। जब दूध खौलने लग जाए तो इसका फ्लेम मीडियम कर देंगे और उसमें इलायची डाल देंगे। आप इलायची की जगह पे इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे खौलाने के बाद इसे हम मीडियम फ्लेम पर और पाँच से सात मिनट तक खौलाएंगे। फिर हम इसे थोड़ा सा चलाएंगे। दूध जब खौलना स्टार्ट हो जाए तब हम इसमें चीनी डालेंगे। फिर हम चीनी को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हमें इसे चलाते रहना है।
जब दूध खौलने लग जाए तब हम इसमें ग्रेट किए हुए paneer को डाल देंगे और उसे अच्छे से इसमें मिलाएंगे। फिर हमें इसे चलाते रहना है जब तक कि दूध पूरी तरह से सूख न जाए। आप देख सकते हैं दूध सूख गया है और कितना सुंदर दिख रहा है। हमें इसे थोड़ा देर और चलाना है। अब दूध पूरी तरह से सूख चुका है। अब हम इसे एक रेक्टेंगल शेप वाले टिफ़िन में निकाल लेंगे। रेक्टेंगल शेप वाले टिफ़िन में डालने से इसे कट करने में भी आसानी होती है और इसका शेप भी अच्छे से बनता है। लेकिन इसे डालने से पहले इसमें घी या रिफाइंड ऑयल से टिफ़िन के चारों ओर अच्छे से ग्रीस करेंगे। अब इसे टिफ़िन के चारों तरफ अच्छे से मैनेज करके डालेंगे। फिर इसे चम्मच की मदद से चारों तरफ फैला लेंगे और इसे आधा घंटा या एक घंटा के लिए रूम टेम्परेचर पर सेट होने देंगे। अब ये अच्छे से सेट हो चुका है तो अब हम इसे चाकू की मदद से कट कर लेंगे। हमने इसे कट कर लिया है और आप देख सकते हैं ये कितने डिलीशियस लग रहे हैं, एकदम दुकान की तरह। तो अब हम इसके ऊपर पिस्ता बादाम डालेंगे और इसे सर्विंग प्लेट पर निकाल लेंगे।
हमारा kalakand तैयार हो गया है। तो गाइस आप भी इसे घर पर बनाएं और अपने फैमिली के साथ एंजॉय करें। सो गाइस, आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेके आ सकूं। तब तक के लिए bye bye and take care.